आदाब। इनकम, सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट और डिजिटल इकोनॉमी पर बेस्ड खास प्रोग्राम PAISA BOLTA HAI लेकर हाजिर हूं मैं सोनिया सिंह। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे Small Investment की। Small Investment से हमारा मतलब है आम इन्वेस्टर्स से, जिनमें सैलरीड क्लास भी शामिल है। आज हम दुनिया की पांचवी बड़ी इकोनॉमी है और तेजी से तरक्की कर रहे हैं। याद रहे कि 2014 में भारत सरकार ने हमारी इकोनॉमी को पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने के लिए जो रोड मैप तैयार किया था, उसका फोकस मैक्रो लेवल यानी बड़े लेवल, लेवल के कारोबार के ग्रोथ के साथ-साथ माइक्रो यानी छोटे लेवल पर all exclusive welfare, digital economy और फिनटेक टेक्नोलॉजी इनेबल्ड डेवलपमेंट के साथ-साथ एनर्जी ट्रांजिशन, क्लाइमेट एक्शन को बढ़ावा देना और इन्वेस्टमेंट और ग्रोथ पर भरोसा करना शामिल है। इस हवाले से देखा जाए तो इस मिशन में एक आम इन्वेस्टर के लिए कौन-कौन से ऑप्शंस हैं जहां बेहतर मुनाफा मिल सकता है और इसके लिए छोटे इन्वेस्टर्स को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। इसी को डिटेल में समझने के लिए हमने स्टूडियो में इनवाइट किया है दो खास मेहमानों को। हमारे साथ मौजूद हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट और फाइनेंस एक्सपर्ट संदीप भटनागर जी और साथ ही certified financial planner Prakash Chandra. आप दोनों का हम स्टूडियो में welcome करते हैं। संदीप जी, आपसे शुरू करेंगे। बजट आ चुका है, इंटरिम बजट ही था, लेकिन एक थोड़ी सी रूपरेखा हमें दिख रही है कि अगला बजट कैसा होगा अगर यही सरकार वापस आती है तो, और साथ ही इस बजट के बाद किस तरह के ऑप्शंस खुले हैं Small Investment के लिए।
जी। जी सोनिया जी, अ, ये बजट जो है हालांकि इंटरिम बजट था, फुल बजट नहीं था क्योंकि इलेक्शंस हैं इसी साल में, अभी नेक्स्ट मंथ में इलेक्शंस की तैयारी स्टार्ट हो जाएगी। तो अ, इसके अंदर गवर्नमेंट के पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं थी कि वो अ, इसको मेजर इनिशिएटिव लें, मेजर डेवलपमेंट की चीज़ों को वो एम्फसाइज करें। तो उन्होंने बहुत ही जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको एम्फसाइज करते हुए इस बजट को प्रेजेंट किया है। तो हालांकि बहुत ज़्यादा चीज़ें उन्होंने नहीं करी हैं, लेकिन मैं फिर भी कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं उनके लिहाज से। जैसे कि बिज़नेस को अगर हम देखें तो बिज़नेस के हिसाब से जो स्मॉल इन्वेस्टमेंट्स हैं, जो स्टार्टअप्स हैं, जो छोटे-छोटे बिजनेसेस हैं, उसके लिए उन्होंने क्या करा है कि उन्होंने एक स्कीम है जिसके अंदर उनका इनकम टैक्स पूरा का पूरा माफ़ होता है।
उसमें ये होता है कि आप जब आपने अपनी कंपनी बनाई या जब बिज़नेस स्टार्ट किया तो आगे आने वाले 10 सालों में उसमें से किसी भी तीन साल में आपको इनकम टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप उसके अंदर अपना स्टार्टअप के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं। तो उसके अंदर उन्होंने पहले जो डाला हुआ था वो डाला हुआ था कि अगर आपका बिज़नेस जो है थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 से पहले पहले स्टार्ट होता है, इनकॉर्पोरेट हो जाता है, तब आप इस स्कीम के अंडर में कवर हो सकते हैं। सेक्शन 80 आई ए सी है इनकम टैक्स का, उसके अंदर ये दिया गया है। तो उसको गवर्नमेंट ने इसको एक्सटेंड कर दिया थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक। तो ये उन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ करी है ताकि जो हमारे Small Investment हैं, जो स्मॉल बिजनेसमैन हैं, उनको ये बेनिफिट मिले और इसका वो लाभ उठाएं और अपनी इनकम टैक्स को जो है वो बचा पाएँ। तो ये एक मेजर इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने इसमें लिया है।
जी, तो ये तो हुई स्टार्टअप के बाद जो एक्सटेंड कर दिया है जो बेनिफिट था, लेकिन अगर हम इन्वेस्टर की बात करें तो इन्वेस्टर के लिए क्या फ़ायदा होगा इस बजट के बाद?
देखिए सोनिया जी, जैसा संदीप जी ने बताया कि ये एक इंटरिम बजट है, तो इंटरिम बजट फुल बजट तो होता नहीं है। तो गवर्नमेंट ये कोशिश कर रही है कि आ, इस पुराने बजट में जो भी अनाउंसमेंट है उस अनाउंसमेंट को थोड़ा सा आगे तक ले जाया जाए, उसी में कुछ इम्प्रूवमेंट किया जाए, क्योंकि फुल बजट ये जुलाई में दोबारा से जो भी गवर्नमेंट आएंगी वो दोबारा से पेश करेंगी। तो इस इंटरिम बजट में जो पुराने अनाउंसमेंट थे, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो गया, आपके एनर्जी सेक्टर्स हो गए, आ, ये डिफरेंट टाइप के जो गति शक्ति प्रोग्राम में रेलवे कॉरिडोर्स बनाना और इस तरह के तमाम बहुत सारे अनाउंसमेंट थे जिनमें गवर्नमेंट की बहुत बड़ी फंडिंग है और वो इसको और फंडिंग को इस बार बढ़ाने की भी बात किए हैं। तो जब ये सारे सेक्टर्स जब बढ़ेंगे, तो जब सारे सेक्टर जब बढ़ने वाले होंगे तो ऑब्वियस ही बात है कि सेक्टर जब बढ़ेंगे तो कंपनीज़ की ग्रोथ बढ़ेंगी, कंपनीज़ की ग्रोथ बढ़ेंगे तो पूरी इकोनॉमी ग्रोथ करेगी। जब इकोनॉमी ग्रो करेगी तो मार्केट्स ग्रो करेंगे। मार्केट से मतलब मेरा स्टॉक मार्केट से है, तो मार्केट ग्रो करेंगे तो मार्केट में जो भी लिस्टेड कंपनियां हैं या अनलिस्टेड कंपनियां हैं, सभी के जो शेयर्स हैं या उनकी ग्रोथ है उनकी बढ़ेगी। तो स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी मिलती है इन डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो ये डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर को हम डिटेल में भी डिस्कस कर सकते हैं। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो बहुत सारे अभी ज़्यादा कोई न्यू अनाउंसमेंट नहीं है, लेकिन जितने पुराने इन्वेस्टमेंट्स हैं, जितने पुराने सॉरी अनाउंसमेंट्स हैं, वो अनाउंसमेंट्स को लेकर के देखा जाए तो उसी फील्ड में बहुत सारे छोटे छोटे इन्वेस्टर्स उस नए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो कि छोटे टिकट साइज के शेयर्स भी हैं। नए जो प्लेयर्स हैं मार्केट में, जो न्यू कंपनीज लॉन्च हो रही हैं, आ रही हैं, इस काम को उनको नए प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं, तो वो इस प्रोजेक्ट्स के तहत आप स्टार्टअप के जरिए भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या म्यूचुअल फंड्स के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बॉन्ड्स के थ्रू कर सकते हैं। ये तमाम डिफरेंट एरियाज हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है।
जी संदीप जी, जैसे इस बार इंटरिम बजट में बताया गया कि ग्रीन एनर्जी पर बहुत फोकस रहने वाला है, अगर सोलर रूफटॉप्स की बात की जाए या फिर दो करोड़ घर बनाने की बात की जाए, यानी कि रूपरेखा जो बताई गई है कि आगे इतना सब काम होगा। अगर किसी के पास नौकरी आज नहीं भी है, बोरोइंग सरकार ने कहा है कि वो कम करेंगे, तो यानी कि लिक्विडिटी बहुत होगी मार्केट में। आ, कुछ टैक्स फ्री, कोई इंटरेस्ट फ्री लोन्स की भी शायद कोई बात थी, हालांकि वो आर एन डी पर ज़्यादा थी, लेकिन वो भी है। तो ऐसे में अगर कोई अपना कोई एक स्टार्टअप शुरू करना चाहता है, कोई बिजनेस शुरू करना चाहता है, तो बहुत सारे आइडियाज़ अभी अवेलेबल हैं कि फ्यूचर कौन सा मार्केट होने वाला है।
जी जी सोना जी, आपने बिल्कुल ठीक बताया कि इस समय जो है गवर्नमेंट का फोकस जो है बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट्स में है जिसमें कि हमारी क्लाइमेट के ऊपर जो है इफ़ेक्ट कम से कम हो। तो उसके लिए जो है सरकार की जो इनिशिएटिव है वो ये है कि अभी हमने सुना भी है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने बताया है कि हम जो है ग्रीन एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं धीरे धीरे करके। जितनी भी ये फॉसिल फ्यूल है, फॉसिल फ्यूल का मतलब ये हो गया कि जो हम पेट्रोल डीजल वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, कोल का इस्तेमाल करते हैं, इसका इस्तेमाल करना बिल्कुल ख़त्म करने के लिए जो मूवमेंट है वो स्टार्ट हो चुका है। 2030 का टारगेट है, हम 50% जो है ये फॉसिल फ्यूल ख़त्म कर देंगे। मतलब हमारी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो हमारी बिजली है, हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन में जो व्हीकल के फ्यूल जो यूज़ होता है, वो सारा ग्रीन एनर्जी पे शिफ्ट होने वाला है। तो और 2030 और 2070 तक तो ज़ीरो कार्बन एमिशन का टारगेट लेके हम चल रहे हैं। तो इसके रहते गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस किया है कि सोलर रूफटॉप की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो इंक्रीज़ करी जा रही हैं, यानी कि एक करोड़ हाउस होल्ड घरों के ऊपर सोलर रूफटॉप पैनल्स लगाए जाएंगे, जिससे ये फ़ायदा होगा कि आपका जो बिजली की कंजम्पशन है वो सारी सोलर पैनल के थ्रू ही होगी और उससे लगभग 300 यूनिट जो है बिजली की जो प्रोडक्शन है वो घर से ही होगी। और अगर आपकी बिजली की प्रोडक्शन 300 यूनिट से फालतू होती है तो आप जो बेच भी सकते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को भी जाके उसको आप दे सकते हैं।
बेच भी सकते हैं। <laughs> जी
तो आपकी देखिए, अभी तो आज के दिल में हमारा, आज के दिन में हमारा जो बिजली का बिल आता है तो हम बिल पे करते हैं, कल को ये भी हो सकता है, ऐसा ऑलरेडी और कंट्रीज़ में है। ऑस्ट्रेलिया में जो है ऑलरेडी वो क्या करते हैं कि जब बिल आता है तो वो उनके पास बिल आता है, उनको पेमेंट मिलने का बिल आता है, तो उनको पेमेंट आती है वहाँ से।
जी। <laughs>
तो ये नया कंसेप्ट जो है ये स्टार्ट हो, हो रहा है।
तो ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है कि अगर जैसे गांव होते हैं वहाँ पर बड़ी बड़ी छतें होती हैं, जैसे शहरों में तो फिर भी इतनी स्पेस नहीं होती आपके रूफ पे अगर आप अपार्टमेंट्स में रह रहे हैं, लेकिन वहाँ पर अगर आप इसको इस्तेमाल करना शुरू करें, आज से ही शुरू करें प्रॉबेबली, तो आने वाले टाइम में तो ये आपका मुनाफे का एक ज़रिया हो जाएगा।
तो जी ज़रूर, बिल्कुल बिल्कुल, ये मुनाफे का ज़रिया हो जाएगा। और इसके अलावा इसके अलावा भी जो है अगर कोई चाहे तो सोलर रूफ टॉप में या सोलर पैनल, सोलर जो ये मूवमेंट है इसके साथ आप एसोसिएट होके आप बिजनेस भी कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं? आप सोलर पैनल की जो है बहुत सारी कंपनीज हैं जो सोलर पैनल बनाती हैं, आप उनके साथ टाई अप करके उनकी डिस्ट्रीब्यूटरशिप या डीलरशिप ले सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि आपके पास जो है आप उसको सप्लाई करेंगे लोगों को। आज की डेट में तो देखिए ज़्यादा कुछ लोगों को इसके बारे में नॉलेज नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, लेकिन आगे आने वाले टाइम में इतनी ज़्यादा सोलर पैनल की रिक्वायरमेंट होने वाली है कि आपके पास आके लोग कहेंगे कि मेरे को हमें सोलर पैनल चाहिए, हमें अपने घर में लगाना है।
जी।
तो एक तरीके का तो ये बिज़नेस एक ये हो सकता है। इसके अलावा जो है आप जो है रिपेयर मेंटेनेंस, क्योंकि जब आप सोलर पैनल लगाएंगे तो इसका आपको मेंटेनेंस भी करना पड़ेगा। तो अगर आप इतना इन्वेस्टमेंट ना भी करना चाहें कि आप डिस्ट्रीब्यूटर बने या उसके आप डीलर बने, आप ये भी कर सकते हैं कि उसमें आप मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं, आप इंस्टॉलेशन सर्विसेज दे सकते हैं। जैसे अब सोलर पैनल अगर कोई बेचेगा तो उसको इंस्टॉल भी करना पड़ेगा, तो आप उनके साथ एसोसिएट करके आप इंस्टॉलेशन सर्विसेज, उसके लिए गवर्नमेंट के ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स हैं, आप वो अटेंड करके उसमें ट्रेनिंग ले सकते हैं और ट्रेनिंग लेके आप उसमें इंस्टॉलेशन सर्विसेज की सर्विस दे सकते हैं, आप मेंटेनेंस सर्विसेज दे सकते हैं। उनको मेंटेन करना है, क्योंकि हर चीज़ में आप देखिए आज की डेट में कंप्यूटर है आपका, हर चीज़ में मेंटेनेंस लगती है, तो आपको एनुअली मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट इसके मिल सकते हैं, तो आप उसकी मेंटेनेंस सर्विसेज दे सकते हैं। फिर इसके बाद सोलर के अंदर और भी चीज़ें हैं, जैसे सोलर पैनल है, सोलर पैनल के अलावा सोलर कुकर है, सोलर लाइट्स हैं। मैं अभी किसी के घर गया था तो वहाँ पे हमने देखा कि उन्होंने गार्डन में लाइट्स लगा रखी हैं, तो वो लाइट्स उन्होंने बताया कि ये सोलर लाइट्स हैं, तो दिन में ये चार्ज हो जाती हैं, रात को बहुत ही सुंदर सी उनका प्रकाश जो है पूरे गार्डन में उनके होता है।
हम्म। हम्म।
तो ये इस टाइप के प्रोडक्ट्स हैं, ये नए नए प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, तो इसके अंदर हम कोई भी इसमें बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। ये आगे फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है, आगे जाके इसमें बहुत स्कोप है और बहुत ज़्यादा इसमें सक्सेस मिलेगी।
हाँ, थोड़ा मुश्किल होगा शायद इसका जवाब देना, लेकिन फिर भी हम ट्राई करते हैं कि आ, कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा ऐसा बिजनेस शुरू करने के लिए?
देखिए, जो आ, सोलर पैनल की डीलरशिप की बात अगर हम करें तो उसमें हमें लगभग लगभग आप मान के चलिए कि आ, वो डिपेंड करेगा कि आ, पहली बात तो आप किस एरिया में कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप सिटी में कर रहे हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट थोड़ी ज़्यादा होगी, क्योंकि आपको एक ऑफिस चाहिए वहाँ पे, छोटा सा ऑफिस चाहिए, क्योंकि आपके पास कस्टमर्स आएंगे, कस्टमर्स को आप अपना ये प्रोडक्ट दिखाएंगे, सोलर पैनल्स दिखाएंगे, उनको समझाएंगे कैसे काम करता है, कैसे आपको उसका रख रखाव करना है। फिर उसके बाद आपको छोटा सा एक गोडाउन या वेयर हाउस रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको डिलीवरी एकदम देनी पड़ेगी, तो फिर आपके पास थोड़ा सा स्टॉक तो आपको मेंटेन करना पड़ेगा। तो आप ये मान के चलिए कि अगर 15 से 20 लाख के अंदर आप ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं डीलरशिप का।
जी जी।
जी
और साथ ही प्रकाश जी, जब प्रकाश हो रहा है गार्डन में तो हम यहाँ पे <laughs> आपसे प्रकाश जानेंगे कि even wind energy and also bio foundry, इनके ऊपर भी काफ़ी फोकस uh, किया गया इस बार बजट में।
देखिए, मैं तो ये देखता हूँ कि इन्वेस्टमेंट के कहाँ कहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं बजट में।
हम्म।
अभी आप हम सब ने डिस्कस किया कि ये सोलर पैनल और सोलर एनर्जी की बात कर रहे हैं, तो मैं तो इसमें भी इन्वेस्टमेंट ढूंढता हूँ कि हमारे स्मॉल इन्वेस्टर्स कहाँ कहाँ पैसा लगा सकते हैं, कहाँ कहाँ अपने एक तो बिजनेस कर सकते हैं, बिजनेस के जरिए जिनके पास बिजनेस लायक अमाउंट नहीं है वो इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं और कैसे पैसा बना सकते हैं। तो बात बिजनेस की करें और उसके साथ इन्वेस्टमेंट की करें, तो इन्वेस्टमेंट में जैसे सोलर पैनल की कंपनियां हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये जाहिर सी बात है कि जब आपने ये बताया कि रूरल एरियाज, गाँवों में इसका ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है क्योंकि शहरों में ऊंची बिल्डिंगें हैं तो एरिया कम मिलेगा उनको, लेकिन गांव में रूफटॉप सोलर पैनल और इसका रूफटॉप सोलराइजेशन जो है बहुत ही व्यापक तरीके से किया जा सकता है और इसमें उनके पावर के कंजम्पशन भी कम है। तो मेरे ख्याल से जैसे कि अभी इस बजट में अनाउंसमेंट है कि एक करोड़ घरों को लगभग 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी सोलर एनर्जी, सोलर पावर के थ्रू। तो ऐसे में क्या मिलता है हमें कि जब सोलर सिस्टम लगेंगे तो सोलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों में इन्वेस्टमेंट की जा सकती है। आप जब सोलर एनर्जी की बात करेंगे तो बैटरीज़ की बात आती है, क्योंकि जब सोलर पैनल जब चार्ज होंगे तो चार्ज स्टोरेज के लिए कुछ क्या हो सकता है, उसके लिए बैटरी यूज़ करते हैं, उसकी मेंटेनेंस की बात आती है। तो जो बैटरीज़ की कंपनी है, मेंटेनेंस की कंपनी है, ये आ, आ, इनके इनके स्टॉक्स लिस्टेड हैं, आप स्टॉक मार्केट में इनमें इनके शेयर्स खरीद सकते हैं और लॉन्ग टर्म में इसकी बात कर सकते हैं, ज़्यादा अच्छा इन्वेस्टमेंट ले सकते हैं। लेकिन जिन लोगों को शेयर मार्केट में थोड़ा सा डर लगता है या उनको समझ में नहीं आता है, तो अभी हाल ही में देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड कंपनीज हैं जिन्होंने एन एफ ओज लाए हैं। एन एफ ओ का मतलब ये होता है न्यू फंड ऑफर। जैसे मार्केट में, स्टॉक मार्केट में I P Os होते हैं, इन्वेस्ट इनिशियल पब्लिक ऑफर्स, जो नए शेयर लिस्ट होते हैं, ऐसी म्यूचुअल फंड्स में एन एफ ओज होते हैं। तो न्यू फंड ऑफर्स क्या करते हैं, ये सेक्टोरियल फंड्स और थीमेटिक फंड्स इस बार आ रहे हैं इस बजट को देखते हुए। जैसे एनर्जी सेक्टर का फंड हो गया, पीएसयूज के सेक्टर हो गए, डिफेंस के हो गए। तो क्योंकि डिफेंस में बजट काफ़ी ज़्यादा दी गई है, इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा दी गई है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, रेलवेज़ हो गए। और जब बात बजट की दी गई है, उनके डेवलपमेंट की बात की जा रही है, तो उनको फंडिंग करने वाली भी कंपनी होनी चाहिए। तो ऐसे बहुत सारी इसी पीएसयू कंपनीज हैं जो उनको फंडिंग करती हैं। इन बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए उनको फंड कौन करता है, तो जो कंपनी इनको फंड करती है उस कंपनीज में भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो जब आपको कुछ भी नहीं समझ में आए, बिल्कुल बिगिनर हैं, स्मॉल इन्वेस्टर हैं, तो आप सब कुछ छोड़ दीजिए, आप म्यूचुअल फंड के थ्रू इन थीमेटिक्स और सेक्टोरियल फंड्स में, एनर्जी सेक्टर में हो गए, पीएसयूज में हो गए, इंफ्रास्ट्रक्चर में हो गए, आप छोटे-छोटे पैसों से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और इसमें आगे बढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसमें अपॉर्चुनिटी देखा जाए तो बहुत ब्रॉड स्केल में अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट के लिए।
जी।
गोल्डी मीट मटन मसाले जो आपके हाथ का मटन खाए जिंदगी भर आपका हो जाए।
जहाँ जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
और क्योंकि संदीप जी तो सीए भी हैं और टैक्स एक्सपर्ट भी हैं और 31 तारीख भी आने वाली है, 31 मार्च, तो उसको अगर सब देखा जाए तो क्या कहीं अभी इन्वेस्टमेंट ऐसी की जा सकती है जो फ़ायदेमंद भी हो और टैक्स भी बच जाए?
जी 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 सोनिया जी, थर्टी फर्स्ट मार्च आ रही है तो इसमें नेचुरली आपको सबको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अब इसमें दो एस्पेक्ट हैं। एक एस्पेक्ट है कि अगर आप न्यू रिजीम ऑप्ट करेंगे या ओल्ड रिजीम ऑप्ट करेंगे।
जी।
अगर न्यू रिजीम ऑप्ट करेंगे तो इन्वेस्टमेंट करना एक आपके लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ अपनी रिटायरमेंट के लिए, अपने जो और गोल्स होते हैं, एजुकेशन है, शादी है, इसके लिए इन्वेस्टमेंट तो करना ही चाहिए, तो वो आप कर सकते हैं। लेकिन टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से न्यू रिजीम वालों को कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, मतलब उनको तो इनफैक्ट ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन अगर आप ओल्ड रिजीम ऑप्ट करेंगे तो ओल्ड रिजीम के हिसाब से तो आपको इन्वेस्टमेंट करनी ही चाहिए। आपको जो आपका एटीसी सेक्शन है उसमें डेढ़ लाख की इन्वेस्टमेंट अलाउड होती है, तो आप वो पूरी इन्वेस्टमेंट करें। आप अगर पीएफ आपका जा ही रहा है, अगर अगर कोई सैलरी क्लास है तो पीएफ जा रहा है उसका, तो पीएफ के अलावा जो बाकी का जो उसमें बचता है तो उसको आप पीपीएफ में, एनएससी में, एलआईसी जो आपकी एलआईसी आपने ले रखी होंगी तो उसमें आप इन्वेस्ट करें। इसके अलावा अगर आपने मेडिक्लेम जो है, मेडिक्लेम होता है तो मेडिक्लेम आप ले सकते हैं, या आप अगर आपने नहीं लिया है तो अगर ले लिया है तो उसको आप पे कर दें। और इसके अलावा अगर कोई एटीजी वगैरह की डोनेशन देना चाहें तो वो भी आप दे सकते हैं। तो ये सारे एवेन्यूज़ हैं जो कि हमें ऑप्ट करने चाहिए अगर हम ओल्ड रिजीम में जा रहे हैं। जी।
जी, तो प्रकाश जी, क्या कोई बॉन्ड्स भी हैं, सरकारी बॉन्ड्स अगर हों उन पर आप नज़र डालें, और साथ ही कोई डेट फंड्स हों?
जी, बॉन्ड्स की बात करें तो बॉन्ड्स एक सेफर इन्वेस्टमेंट होता है। जहाँ तक कि अभी आ, ये बजट की ही बात करें तो बजट से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे कंपनीज हैं जो अपने बॉन्ड्स लाती हैं क्योंकि उनको फाइनेंस करना होता है। जब फाइनेंस करना होता है तो उनके पास अमाउंट चाहिए, तो वो फंडिंग करने के लिए वो बजट बॉन्ड्स लाते हैं। वो अपनी कंपनी वो बॉन्ड्स इशू करती हैं, बॉन्ड के जरिए आप पैसे जुटाती हैं। तो बॉन्ड बेसिकली क्या होता है, बॉन्ड आम नागरिक से या किसी कंपनी से या छोटे इन्वेस्टर से आ, कंपनी एक लोन के तौर पे पैसे को उधार लेती है और उसका एक पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है जिसको कूपन बोलते हैं। तो उस कूपन पे वो बॉन्ड इशू किए जाते हैं और वो बॉन्ड इशू किए जाते हैं और जैसे कि RBI बॉन्ड्स हो गए तो RBI बॉन्ड्स में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक बॉन्ड लाती है जिससे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बॉन्ड को आम नागरिक खरीद कर सकते हैं और उस पर जो भी कूपन रेट कोटेड है वो उनको बेनिफिट मिलेगा और ये एक फिक्स रिटर्न की कैटेगरी मानी जाती है। तो जैसे कि आ, आप ये देख सकते हैं ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में, विंड मिल के सेक्टर में। तो इसमें कुछ पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं, जैसे पावर फाइनेंस कंपनीज हो गई और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कंपनी जैसे आर ई सी, पी एफ सी, ये कंपनीज, ये, ये गवर्नमेंट की ये पी एस यू कंपनी है, ये इनको फंडिंग करती हैं, तो ये अपने बॉन्ड्स लाते हैं। और सबसे खास बात ये है कि कुछ बॉन्ड्स इसमें ऐसे भी बॉन्ड्स हैं जो कि आपको कैपिटल गेन टैक्स को बचाने में भी मदद करती हैं। तो आप इसमें टैक्स भी बचा सकते हैं और, और इसमें रिटर्न भी कमा सकते हैं। उसमें कुछ पर्टिकुलर एक टाइम पीरियड तक एक लॉक इन पीरियड होता है जिसमें कि 5.25% तक आपका सालाना रिटर्न होता है और उसमें पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपने को आपका कोई कैपिटल गेन हुआ है किसी लैंड के सेल करने से तो 54 EC bond ले सकते हैं। 54 EC bonds में 3 से 4 कंपनियां ऐसी हैं जो इसको इशू करती हैं और उसमें आप पैसे इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। RBI बॉन्ड्स हो गए, आपके कॉरपोरेट बॉन्ड्स हो गए जो कंपनी इशू करती है अपने कॉरपोरेट को और बढ़ाने के लिए, एक्सपेंशन के लिए। तो इस तरह से बॉन्ड्स के जरिए भी हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में।
जी, लेकिन संदीप जी, कुछ लोग ऐसे हैं जो शायद इक्विटी मार्केट से डरते हैं और रिस्क उनको ज़्यादा लगता है कि कहीं फंस ना जाए।
जी।
ऐसे में गोल्ड एज एन इन्वेस्टमेंट कैसा होगा? हालांकि उसका इन्वर्स प्रोपोर्शन रहता है इन टर्म्स ऑफ इक्विटी।
जी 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 सोनिया जी, अ, अगर हम कैटेगराइज करें, अ, जैसे अगर कुछ मीडियम रिस्क के इन्वेस्टमेंट हैं, कुछ लो रिस्क के इन्वेस्टमेंट हैं, और गोल्ड जो है अ, ये लो रिस्क के इन्वेस्टमेंट में आता है। और अ, आप देखिए कि आज से नहीं, गोल्ड तो पता नहीं कितनी सदियों से गोल्ड में लोग इन्वेस्टमेंट करते आए हैं और आज भी कर रहे हैं। तो गोल्ड एक बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि गोल्ड में देखिए अगर एप्रिसिएशन बहुत ज़्यादा नहीं भी होता है, एक नॉर्मल एप्रिसिएशन नॉर्मल होता ही रहता है, 10, 11, 12% का एप्रिसिएशन, पिछले साल तो और भी ज़्यादा एप्रिसिएशन हुआ है, तो वो इन्वेस्टमेंट ऑब्वियसली बहुत अच्छा है। तो अब गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कैसे करें, ये बड़ा एक बहुत अहम सवाल है। अब गोल्ड में हम ये समझते हैं कि हमने ज्वेलरी ले ली तो हमारी इन्वेस्टमेंट हो गई, या फिर हमने गोल्ड के बिस्किट्स ले, बार्स ले लिए, बिस्किट्स ले लिए, वो हमारी इन्वेस्टमेंट हो गई।
हम्म।
तो जो नॉर्मली अगर आप किसी इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंट से पूछेंगे तो वो यही बताएंगे कि ये चीज़ें इन्वेस्टमेंट नहीं है, क्योंकि जब आप ज्वेलरी ले रहे हैं तो आप एक तो मेकिंग चार्जेस दे रहे हैं, फिर उसके बाद आप जो है उसके ऊपर जीएसटी भी पे कर रहे हैं। लेकिन हाँ, ऑब्वियसली जो हमारी महिलाएं हैं उनको ज्वेलरी का बहुत शौक होता है, तो वो तो होना भी चाहिए। <laughs> तो वो, वो एज एन इन्वेस्टमेंट डालें उसको आप एज अ अपनी जो रिक्वायरमेंट है, जो हमारी ज़रूरत है, शादी ब्याह में हमें पहनना है या वैसे भी पहनना है, तो वो एक अलग चीज़ हो गई। फिर उसके बाद इसी तरीके से अगर हम गोल्ड बार्स देखें तो गोल्ड बार्स, गोल्ड बिस्किट, उसमें भी हमें जीएसटी पे करना पड़ता है, हालांकि मेकिंग चार्जेस उसमें नहीं होते। अब वो अब आप लेंगे तो गोल्ड के अंदर उसको आप रखने की भी प्रॉब्लम है, आपको रखना पड़ेगा उसको कहीं ना कहीं संभाल के, आपको ये रहेगा कि कहीं चोरी ना हो जाए, आप अपने कहीं लॉकर में कहीं रखना पड़ेगा आपको।
तो इन सबको देखते हुए एक सरकार ने जो निकाले हुए हैं वो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स निकाले हुए हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स में आप जब इन्वेस्ट करेंगे तो आप गोल्ड के प्राइस को ट्रैक कर रहे हैं साथ के साथ, क्योंकि जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो जिस रेट में गोल्ड उस समय है, गवर्नमेंट ये निकालती रहती है बीच बीच में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स, तो जिस रेट में गोल्ड है उसी रेट में आपका इन्वेस्टमेंट जाएगा और उतने ही यूनिट्स आपके परचेज कर लिए जाएंगे। और सबसे बढ़िया बात यह है कि अब जैसे गोल्ड की रेट बढ़ेंगे तो वो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स की प्राइस भी बढ़ जाएगी। जब आपको मैच्योरिटी आठ साल की इसकी मैच्योरिटी है, आठ साल तक लॉक इन होता है, कुछ साल के बाद इसमें पैसे आप इसका लोन भी ले सकते हैं, लेकिन आप ये मान के चलिए आठ साल का लॉक इन है, तो आठ साल के बाद जब ये मैच्योर होंगे तो जो गोल्ड का रेट होगा और जो आपके यूनिट्स आपने जब परचेज करे होंगे उसी रेट से आपको वो मैच्योरिटी मिल जाएगी।
जी।
और दूसरी बात, इसके ऊपर कोई कैपिटल गेन नहीं लगेगा, कोई टैक्स नहीं लगेगा।
हम्म।
तो फिर उसके बाद इसके इसके इसमें ना ढाई परसेंट का एनुअल इंटरेस्ट भी मिलती है, गवर्नमेंट एनुअल इंटरेस्ट भी देती है। इंटरेस्ट तो टैक्सेबल है, लेकिन आपको एक एक रेगुलर इनकम भी साथ के साथ आ रही है और मैच्योरिटी के ऊपर आपको कोई टैक्स नहीं है। तो मेरे राय में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जो है वो बहुत अच्छी ऑप्शन है। अगर आप गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपको अपने टोटल पोर्टफोलियो का गोल्ड में जो माना जाता है, बाकी प्रकाश जी बहुत अच्छे से बताएंगे कि आपको टेन टू फिफ्टीन मतलब मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट तक की इन्वेस्टमेंट आपको गोल्ड में करनी चाहिए, क्योंकि ये आपका बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट है। और अगर आप सरकार के सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स ले रहे हैं तो वैसे भी वो सेफ हो गया, क्योंकि वो सरकार है तो गोल्ड बॉन्ड्स तो है ही हैं। जी
जी, तो ये कब कब निकलते हैं ताकि दर्शकों को पता रहे, नेक्स्ट टाइम वो ट्रैक कर सकें? आ, साल में दो बार, साल में चार बार आ, सरकार आ, किस तरह से बताती है और कहाँ खरीद सकते हैं?
जी सोनिया जी, इसमें
क्या डीमैट अकाउंट चाहिए उसके लिए?
जी जी हाँ, तो सोनिया जी इसमें जो है आ, सरकार का ऐसा कोई इसमें सिस्टम नहीं है कि वो कब कब निकालेगी, वो बीच बीच में निकालते रहते हैं। जब उनको आ, उनकी फंडिंग की शायद रिक्वायरमेंट होती है तब वो निकालते हैं।
जी।
और ये अक्सर ये बहुत मीडिया चैनल्स पे आता है कि गोल्ड बॉन्ड्स अनाउंस हो गए हैं, न्यूज़पेपर में भी आता है, वो आपको थोड़ा ट्रैक करना पड़ेगा। और आपको डीमैट अकाउंट होना चाहिए, तो डीमैट अकाउंट होता है तो आपके डीमैट में वो आ जाते हैं और आप आराम से रिलैक्स करके उनमें इन्वेस्टमेंट रख सकते हैं।
जी। प्रकाश जी, कई बार एकदम से ज़रूरत पड़ जाती है पैसों की, तो कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट्स हैं जो फटाफट से लिक्विड भी हो जाएं, जिनको एकदम से हम इमरजेंसी में इस्तेमाल कर सकें और बहुत ज़्यादा रिस्की भी ना हो?
जी, इसके लिए आ, हम यूज़ कर सकते हैं, लिक्विड फंड्स यूज़ कर सकते हैं। नाम ही लिक्विडिटी है, तो लिक्विड फंड्स या अल्ट्रा शॉर्ट फंड्स होते हैं, अल्ट्रा ड्यूरेशन के, अल्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन के फंड्स होते हैं।
अच्छा।
तो ये एक तरह के एक म्यूचुअल फंड्स होते हैं जिसमें जो सेफर साइड के फंड्स होते हैं इसमें कोई रिस्क नहीं है, मार्केट का कोई रिस्क नहीं है, मार्केट कहीं भी जा रहा है, ऊपर है नीचे है। ये पैसे कहाँ इन्वेस्ट करते हैं? बेसिकली ये जैसे गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में जो जी सेक की बात करते हैं या गोल्ड फंड्स में इन्वेस्टमेंट होते हैं, तो ऐसी जगहों पे फंड्स होते हैं और मनी मार्केट में फंड्स होते हैं। ये ट्रेजरी बिल्स, RBI जो ट्रेजरी बिल्स निकालती है उनमें ये पैसे इन्वेस्ट होते हैं। तो ये सभी ये इन्वेस्टमेंट है ना, इनके कुछ ना कुछ छोटे छोटे ड्यूरेशंस होते हैं। तो ड्यूरेशन बहुत मायने रखता है। जब हम डेट फंड्स की बात करते हैं तो ड्यूरेशन बहुत मायने रखता है। अगर आपको लिक्विडिटी को फुलफिल करने के लिए कभी भी इमरजेंसी फंड के तौर पे यूज़ करना है तो आपको liquid fund, ultra short fund या लो ड्यूरेशन फंड्स का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप इसके अलावा लॉन्ग ड्यूरेशन फंड या मीडियम ड्यूरेशन के फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ हो सकता है कि गवर्नमेंट के जो रेट्स साइकिल चेंज होते हैं, जैसे कि RBI के रेट कभी बढ़ जाते हैं कभी घट जाते हैं, उसकी साइकिल्स होती हैं। तो RBI के रेट साइकिल पे ये जो डेट फंड्स हैं तो लॉन्ग ड्यूरेशन के डेट फंड्स में उनका कोरिलेशन होता है, तो वो उसके अकॉर्डिंग थोड़े आपकी रिटर्न्स पे इम्पैक्ट आ सकता है। तो जब इमरजेंसी फंड की बात करें तो हमेशा आपको liquid funds, ultra short funds या आपके ये लो ड्यूरेशन फंड्स में इन्वेस्टमेंट करें, जिससे कि कभी भी आपके बॉन्ड्स में भी, मार्केट में भी कोई चेंजेज आता है, स्टॉक मार्केट में चेंजेज आता है या RBI के रेट कट चेंज आते हैं, तो आपके इन्वेस्टमेंट पर नेगेटिव रिटर्न आपको मिलने के बहुत ही बहुत ही कम चांसेज हैं, इसमें ना के बराबर। मैं एक्चुअली जीरो तो नहीं कह सकता क्योंकि गाइडलाइंस ऐसा नहीं अलाउ करती हैं, तो उसके हिसाब से हमें ऐसे फंड्स में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट ड्यूरेशन के फिक्स्ड डिपॉजिट बैंक में भी कर सकते हैं, लेकिन ये फिक्स्ड डिपॉजिट आपको लॉन्ग ड्यूरेशन का नहीं करना होगा, क्योंकि लॉन्ग ड्यूरेशन में फाइव ईयर एफडीज करते हैं तो जो टैक्स सेविंग पर्पस यूज़ करते हैं वो आप नहीं कर सकते हैं उसमें, क्योंकि वो आपको समय पर पैसा नहीं निकाल सकते हैं। तो छोटे छोटे एफडीज़ बना सकते हैं, जिसको आजकल बैंक्स फ्लेक्सी एफडीज़ भी बोलती हैं या स्वीपिंग एफडीज़ भी बोलती हैं। तो बैंक्स में भी ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो आपको जहां सूटेबल लगता है, जिसमें आपको सेफ्टी फील होती है, ये सारी मैंने जो डिस्कस की ये सारी सेफ एंड इन्वेस्टमेंट है। अप्रॉक्सीमेटली फिक्स्ड डिपॉजिट का इंटरेस्ट आपको नॉर्मली मिल जाता है इन सारे इंस्ट्रूमेंट्स में जो मैंने अभी डिस्कस किए हैं।
जी, तो फिक्स डिपॉजिट कर लो, नहीं तो फिर ये कर लो। आ, साथ में संदीप जी ये बताएं कि अब से दस साल पहले ये था कि अगर आपके पास पैसे हैं तो चलो एक घर खरीद लो, क्योंकि आप अगर लोन भी लोगे बैंक से तो फिर आपको उसमें भी इंटरेस्ट में फ़ायदा हो जाएगा, टैक्स में फ़ायदा हो जाएगा।
जी। जी, हम्म, जी।
लेकिन क्या ये चीज़ अब बदली है?
जी, आ, इसमें आ, बदलाव है थोड़ा सा, क्योंकि अब जो आपका न्यू रिजीम आया है उसके अंदर थोड़ा सा चेंजेस इन्होंने करे हैं। पहले क्या था कि आपकी अगर आपने आपने जो इन्वेस्टमेंट करी, आपने कोई मकान खरीदा और मकान जो है लोन पे लिया, तो आपको इंस्टॉलमेंट्स आपको देनी है, तो उसमें आपको डिडक्शन मिल जाती थी, प्रिंसिपल की डिडक्शन मिल जाती थी।
जी।
तो वो अब गवर्नमेंट ने थोड़ा चेंज कर दिया है, क्योंकि अगर आप न्यू रिजीम में जाएंगे तो न्यू रिजीम में जाने पर जो आप इंस्टॉलमेंट्स आप पे कर रहे हैं, तो जो इंस्टॉलमेंट का जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसकी डिडक्शन आपको अब नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर आप न्यू रिजीम में गए हैं तो आपको 80C की, क्योंकि ये डिडक्शन जो 80C में मिलती है तो वो 80C की डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी। तो वो थोड़ा सा चेंज हुआ है इसमें, बाकी तो और कोई चेंज नहीं है। बाकी मैं तो ये कहूँगा कि हाउसिंग में तो इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए, कम से कम अपना घर सबका होना चाहिए ताकि आप कभी भी आगे जाके आपको रेंट वगैरह देना ना पड़े। और अच्छा, मैं एक चीज़ अगर आपकी इजाज़त हो मैं एक चीज़ थोड़ी ऐड करना चाहूँगा कि जैसे हम जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें ना आ, आ, सबसे पहले अपनी प्रोटेक्शन का, जब जब हम आ, कोई कुछ कमाना शुरू करते हैं तो हमें अपनी प्रोटेक्शन का ख्याल रखना चाहिए। तो हमें जब प्रोटेक्शन का ख्याल रखते हुए हमें आ, कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले हमें अपना हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि अगर हेल्थ इंश्योरेंस होगा तो कभी भी कोई इस तरीके की इमरजेंसी आती है तो वो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से आप उसको मीट आउट कर सकते हैं, उस खर्चे को मीट आउट। हमने पीछे देखा कि कोविड के अंदर इतनी बीमारियां हुई, इतनी हॉस्पिटलाइजेशन हुई, तो बहुत लोगों को तो बहुत नुकसान झेलना पड़ा, इतना ज़्यादा कि हॉस्पिटल के तो बिल आपको पता ही है कितने कितने बिल आते हैं। और कोविड में तो वैसे भी जब हॉस्पिटलाइजेशन हो रही थी तो लोगों की बहुत लंबी लंबी हो रही थी। तो उसको देखते हुए हेल्थ इंश्योरेंस का सेक्टर वैसे इन्वेस्टमेंट के लिहाज से तो बहुत अच्छा हो गया है, लेकिन पर्सनल इन्वेस्टमेंट जो Small Investment के हिसाब से हम देखें तो हमें हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूर लेना चाहिए ताकि हमारा जो कवरेज है वो हो जाए और हम सेफ रहें।
हम्म।
फिर दूसरा, हमें लाइफ इंश्योरेंस की तरफ ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। अब आज अगर कोई बच्चा इन्वेस्टमेंट करता है और जो जब वो कमाना शुरू करता है तो वो इन्वेस्टमेंट करने के लिए आता है तो उसको अपनी आगे जाके फैमिली भी अपनी बनानी है। जब वो फैमिली बनाएगा तो एक उसको लाइफ इंश्योरेंस अगर वो लेगा तो वो अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर रहा है। कल को खुदा ना खास्ता कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है जिससे कि वो ना रह पाए, है ना। ऐसा मैं चाहूँगा कि किसी के साथ ना हो, लेकिन फिर भी ऐसे हम सोच के तैयार रहना चाहिए इवेंचुअलिटी के लिए ना।
हर चीज़ के लिए तैयार रहना चाहिए।
तो उसके लिए हमें लाइफ इंश्योरेंस ज़रूर लेना चाहिए। लाइफ इंश्योरेंस के अंदर जो है हमें टर्म इंश्योरेंस ज़रूर लेना चाहिए। मतलब कुछ लोग प्रेफर करते हैं लाइफ इंश्योरेंस, तो मैं उसको टर्म इंश्योरेंस को ज़्यादा प्रेफर करूँगा कि टर्म इंश्योरेंस में आपकी सिर्फ आपको कोई रिटर्न नहीं मिलेगा। जब आप इंश्योरेंस कराएंगे तो आपको हर साल प्रीमियम देना पड़ेगा, लेकिन आपको कोई रिटर्न नहीं मिलेगा।
तो रिटर्न नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी इंश्योरेंस हो जाएगी। उसमें ना आपको इंश्योरेंस काफ़ी ज़्यादा मिलती है, क्योंकि वैसे भी ये कहते हैं कि आपकी जितनी भी एनुअल इनकम है ना, तो आपको उसका पंद्रह गुना, कम से कम पंद्रह गुना का लाइफ इंश्योरेंस कराना चाहिए। पंद्रह बीस गुना भी कराएंगे तो भी और भी अच्छा है, तो इतना आपको कराना चाहिए। फिर इसके बाद एक पॉइंट और मैं कहना चाहूँगा जो अभी अभी डिस्कस करी, प्रकाश जी ने भी बताया कि इमरजेंसी फंड जो आपने बोला था, इमरजेंसी फंड होना चाहिए।
जी
तो इमरजेंसी फंड जो है वो हमें हमेशा मेंटेन करना चाहिए। कम से कम जो हमारा मंथली एक्सपेंडिचर है उसका बारह गुना तक हमें इमरजेंसी फंड ज़रूर मेंटेन करना चाहिए, जो हमारे पास हमेशा अवेलेबल हो। हम जब चाहें, अगले दिन ही चाहें, उसी दिन चाहें, तो हम फटाफट निकाल सकें। जैसे कि प्रकाश जी ने बताया कि उसको हम लिक्विड फंड्स में डाल सकते हैं, हम एफडी करा सकते हैं बैंक में, बैंक में बैलेंस रखना चाहिए, थोड़ा बहुत कैश भी रखना चाहिए। और आजकल ये बड़ी अच्छी फैसिलिटी आ गई है स्वीप इन। आप अपने बैंक में पैसे डालें, थोड़ा सा अमाउंट लेके उसके ऊपर जितना भी अमाउंट होगा वो बैंक आपकी एफडी बना देगा। आपको जैसे ही आपने कोई पेमेंट करा तो वो एफडी, अगर आपके सेविंग का बैलेंस कम है तो वो एफडी में से पैसे टूटेंगे और पेमेंट हो जाएगा। तो ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी है। मैं मैंने कहा इस चीज़ को मैं हाईलाइट करना चाह रहा था कि प्रोटेक्शन के लिए।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। और ये हमारे दर्शकों को भी अवेयर करेगा और कुछ ऐसी चीज़ें जो जहन से भी निकल जाती हैं तो प्रॉबेबली उन सबका रिवीजन भी एक तरह से हो ही जाएगा।
जी जी जी।
तो प्रकाश जी, अगर हम देखें कि सेंसेक्स कहा जा रहा है कि एक लाख का आंकड़ा छू लेगा जल्दी ही, और निफ्टी अगर हम आज देखें तो बाईस हज़ार क्रॉस कर रहा है।
जी।
इस सब को देखते हुए बहुत अट्रैक्टिव तो लगता है शेयर बाज़ार, लेकिन ये भी लगता है कि इतने ज़्यादा अमाउंट पर अभी एंटर करना क्या सही है कि नहीं है? क्या कोई और तरीका है? एस I Ps कैसे होते हैं, कितने अमाउंट से हम कर सकते हैं शुरुआत?
जी बिल्कुल। आ, शेयर मार्केट तो कहा जा रहा है और आगे बढ़ेगा भी, क्योंकि इसकी प्रीवियस हिस्ट्री जब निकाल के देखेंगे तो 100 पॉइंट से कभी सेंसेक्स स्टार्ट हुआ था और आज देखिए कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, 72,000 के आसपास का आंकड़ा है। तो इन्वेस्टमेंट ये सब क्यों है? क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट के इनफ्लोज के वजह से हैं, नई कंपनीज का डेवलपमेंट है, इकोनॉमिक ग्रोथ है, और यही जो सेंसेक्स और निफ्टी जो इंडेक्स है हमारे कंट्री की इकोनॉमी को भी दर्शाती हैं कि हमारा कंट्री की इकोनॉमी कहाँ जा रही है और किधर आगे ग्रोथ की तरफ बढ़ रहा है। तो आपने बोला कि ये क्या इस लेवल पे एंट्री लेना ठीक होगा, तो जो लोग थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं वो तो एंट्री कर सकते हैं, बट एंट्री करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मोड्स और डिफरेंट तरीके हैं। तो जैसे कि आपने एसआईपी का नाम लिया, तो एसआईपी एक बहुत ही अच्छा तरीका है, बहुत ही अच्छा तरीका है, क्योंकि एसआईपी में क्या होती है कि आपने बहुत छोटे इन्वेस्टमेंट, इसमें 500 के अमाउंट, मंथली अमाउंट से भी एसआईपी कर सकते हैं। एसआईपी का मतलब है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान।
तो आप एक सिस्टमेटिकली एसआईपी रजिस्टर करा सकते हैं किसी भी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से मिल करके। जितने भी आपकी मंथली कैपेसिटी है जो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं वो इन्वेस्टमेंट आप स्टार्ट कर सकते हैं और धीरे धीरे आप इसको टाइम टू टाइम बढ़ा भी सकते हैं। तो for a longer period, five years, ten year, जितना लंबा आप पीरियड लेकर चलेंगे एसआईपी का, तो मार्केट अगर इस लेवल पे है उसके बाद में नीचे भी आ रहा है, तो आपकी एसआईपी की जो परचेजिंग हो रही है बिल्कुल मंथ ऑन मंथ एवरेज करता रहेगा और एवरेजिंग से हिसाब से आपकी जो मार्केट के फ्लक्चुएशंस को वो एक तरह से आप एवरेज कर पाएंगे और आपकी परचेजिंग अच्छे लेवल पे हो जाएगी और लॉन्ग ड्यूरेशन में आपको एक अच्छा रिटर्न मिल जाएगा। एसआईपी के अलावा आप लमसम में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो लमसम के लिए आपको टाइम होराइजन थोड़ा सा ज़्यादा लंबा लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि लमसम में हो सकता है कि आपको रिटर्न छः महीने में बहुत अच्छा दिख जाए, मार्केट बहुत आगे जाए तो, लेकिन अगर मार्केट नीचे जाता है तो आपके इस एंट्री पॉइंट अगर ये है, मार्केट लेवल ये है, तो आपको थोड़ा सा नेगेटिव रिटर्न देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें घबराने की बात नहीं है, क्योंकि जैसे ही मार्केट अपने लेवल को को बीट करके ऊपर निकलेगा तो आपके अच्छे रिटर्न्स आपके सामने आपके सामने होंगे, ये देख सकते हैं आप। तो इसलिए डिफरेंट सेक्टर्स और डिफरेंट थीम्स और डाइवर्सिफाई फंड्स में इन्वेस्टमेंट करें, जिससे कि आपके इन्वेस्टमेंट को एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो मिले, जिससे कि आपके किसी भी एक सेक्टर के नीचे जाने से आपका पूरा इन्वेस्टमेंट नीचे ना जाए या किसी एक सेक्टर के ऊपर जाने से बहुत ऊपर ना जाए, तो आप एक मिडिल लेवल में आपका इन्वेस्टमेंट एक सही तरीके से लॉन्ग टर्म में होगा और कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि power of compounding mutual fund में लागू होता है, तो कंपाउंडिंग के बेनिफिट से लॉन्ग टर्म में आपको ज़्यादा फ़ायदा होने के चांसेस रहते हैं।
तो आप दोनों ने ये सब तो बता दिया कि Small Investors को, हमारे दर्शकों को क्या-क्या करना चाहिए, लेकिन अगर हम इस पर आएं कि क्या चीज़ों से बचना चाहिए और किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, संदीप जी।
जी जी सोनिया जी, बहुत ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों का ध्यान भी रखें कि इन्वेस्टमेंट जो करें उसमें क्या चीज़ें हमें नहीं करनी है। सबसे पहले मैं कहूँगा कि हमें मार्केट में बहुत सारी रूमर्स चलती हैं, बहुत सारी टिप्स आती हैं। You know, कभी किसी ने आपके किसी रिश्तेदार ने कुछ बता दिया कि आप फ़लाने का शेयर ले लो, या किसी ने आपके फ्रेंड ने कुछ बता दिया कि यार ये स्टॉक तो यार डबल हो जाएगा अभी। तो इस तरीके के टिप्स से आपको बिल्कुल बचना चाहिए। आपको टोटली अपनी रिसर्च खुद करनी चाहिए, या फिर आपका कोई रिलायबल इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंट है उसके थ्रू आप इन्वेस्टमेंट करें, उसकी राय पे चलें। अगर वो आपको राय अच्छी दे रहा है और आपका पैसा जो है हमेशा ग्रो कर रहा है तो आप उसी की राय मानें और किसी की राय ना मानें। तो एक तो ये चीज़ का आप बहुत खास खास ख्याल रखें।
और दूसरा यह है कि मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए जो है ना, अगर आप स्टॉक मार्केट में डायरेक्टली जाएंगे तो जब तक आप उस स्टॉक मार्केट का जो एक एक्चुअली स्टॉक मार्केट ना, बहुत लोग ये समझते हैं स्टॉक मार्केट एक सट्टा है, लेकिन अब ये विचारधारा हालांकि बदल रही है, लेकिन स्टॉक मार्केट एक साइंस है। स्टॉक मार्केट में देखिए इतनी सारी कंपनीज हैं, वो स्टॉक मार्केट के अंदर उनका जो मूवमेंट होता है ना, वो उनकी ऑपरेशंस के बेस पे होता है, उनकी उनकी क्या टर्नओवर चल रही है, उनका कितना प्रॉफिट आ रहा है, ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही है, है उनकी कॉर्पोरेट गवर्नेंस कैसी है, यानी कि उनका मैनेजमेंट कैसा है। उसके रहते ये सारी जो आप साइंस को जब स्टडी करेंगे, जब आप कंपनी की बैलेंस शीट का एनालिसिस करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ फाइनेंशियल एक्सपर्ट ही बैलेंस शीट का एनालिसिस कर सकते हैं। मैंने ऐसे ऐसे देखे हैं, इंजीनियर्स देखे हैं जो फाइनेंशियल एनालिसिस कंपनी की बैलेंस शीट का बड़ा अच्छा करते हैं, क्योंकि एक ये कॉमन साइंस है भाई, फिगर वर्क है। फिगर आपको अगर फिगर्स पढ़ने आते हैं तो आप आराम से उस चीज़ को एनालाइज कर सकते हैं। तो इसको सीखना बड़ा ज़रूरी है। तो जब आप इसको सीखेंगे और आप औरों की चीज़ों को इग्नोर करेंगे तब आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। फिर इसके बाद एक टेक्निकल एनालिसिस भी होता है। टेक्निकल एनालिसिस में चार्ट की मूवमेंट्स को, प्राइस की मूवमेंट को ट्रैक किया जाता है कि ये कब रेजिस्टेंस लेवल पे है, शेयर कौन सा सपोर्ट लेवल पे है। तो इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना चाहिए, आपको ऐसे टिप्स पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। म्यूचुअल फंड्स के अंदर जो है आप आप काफ़ी बेफिक्री से इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स में आपके पास एक एक्सपर्ट है। हर म्यूचुअल फंड्स का एक टीम होती है जो ये रिसर्च करती है कि हमें किस शेयर में लगाना है, किस शेयर में नहीं लगाना है। वो अब एक पहले तो वो अपना डिक्लेयर कर देते हैं कि हम लार्ज कैप फंड हैं, मिड कैप हैं या स्मॉल कैप हैं, हम बैलेंस्ड हैं कि हम इक्विटी हैं, तो वो डिक्लेयर कर देते हैं। तो जब आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपको पता है कि आपका पैसा कहाँ लगने वाला है, आपका पैसा बड़ी कंपनी में लगेगा, छोटी कंपनी में लगेगा, आपका पैसा डेट के अंदर कितना लगेगा, आपका पैसा इक्विटी में कितना लगेगा। उसके लिए वो थोड़ी सी फ़ीस अपनी ज़रूर चार्ज करते हैं। तो ऑब्वियसली जब वो इन्वेस्टमेंट इतनी रिसर्च कर रहे हैं, उन्होंने अपनी इतनी टीम बनाई हुई है और उसमें से ही सबको सैलरी भी देनी है, तो वो चार्ज तो थोड़ा करेंगे, लेकिन वो काफ़ी नॉमिनल अमाउंट होता है। मेरे हिसाब से उसमें हमें संकोच नहीं करना चाहिए और म्यूचुअल फंड्स पे हम अच्छे से इन्वेस्ट कर सकते हैं। और म्यूचुअल फंड में पैसा अभी देखिए हमारी जो देश है, हमारा जो कंट्री के अंदर जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट है वो बहुत कम है और आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा ग्रो हो जाएगी।
जी।
यूएसए में तो कहते हैं कि sixty, sixty seven percent, sixty, seventy percent के बीच में लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। इंडिया का आंकड़ा बहुत कम है उसके मुकाबले में।
जी, आंकड़े
गोल्डी मीट मटन मसाले जो आपके हाथ का मटन खाए जिंदगी भर आपका हो जाए।
जहाँ जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
शायद प्रकाश जी बताएंगे क्योंकि म्यूचुअल फंड के एक्सपर्ट तो प्रकाश जी हैं।
देखिए, अभी देखा जाए तो अभी जो एसआईपी बुक है, एसआईपी बुक का मतलब है मंथली एसआईपी बुक पूरे इंडिया के म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में सेवेंटी, सत्रह से अट्ठारह हज़ार करोड़ का ये पर मंथ की एसआईपी इनफ्लो जा रही है अभी इंडस्ट्री में, ये मंथली है।
जी हम्म
तो इतनी एसआईपी बुक है और 40 लाख करोड़ का अप्रॉक्सीमेट पूरे इंडस्ट्री का एयूएम है। जो पूरे 40 लाख करोड़ का एयूएम अगर इंडस्ट्री का है तो इसमें आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट अभी आगे बढ़ रहा है। और अगर यूएस से कंपेयर करें तो बहुत ही छोटे हैं हम, अभी 2 से 3% का पेनेट्रेशन है पूरे इंडिया के अंदर में। तो क्योंकि म्यूचुअल फंड अभी थोड़ा मार्केट रिलेटेड है तो इसमें बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं रहता है कि रूरल एरियाज़ के लोग, थोड़ा गांव के लोग इसमें आने से एंट्री लेने में थोड़ा हिच हिचकिचाते हैं। तो इसीलिए इसको एसआईपी जो बनाई गई है ना, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हो जाती है कि म्यूचुअल फंड में आप एसआईपी के थ्रू थोड़ा-थोड़ा पैसा डालेंगे तो आपको ये भी नहीं लगेगा कि मैंने बहुत बड़ा कॉर्पस अमाउंट इकट्ठा कर दिया, डाल दिया है और वो पता नहीं कहाँ जाएगा। तो डेटा के बेसिस पे देखा जाए तो अपना आ, इंडिया में ग्रोथ स्टोरी बहुत है और अपना जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने मार्केट को संभाला हुआ। आप देखेंगे कि मार्केट जो सेंसेक्स और निफ्टी जो आगे ग्रो कर रही हैं, तो जो इतना बड़ा ह्यूज कॉर्पस जो इनफ्लो आ रहा है मंथली बेसिस पर और लमसम बेसिस पर, जो कि मार्केट को, यूएस का मार्केट गिर रहा है, किसी और कंट्री का मार्केट गिर रहे हैं, लेकिन अपना मार्केट गिरता तो है लेकिन संभल भी बहुत जल्दी जाता है, क्योंकि अब इन्वेस्टर अवेयर हो रहे हैं और ये धीरे धीरे छोटे शहरों में और गाँव में भी ये बढ़ता जा रहा है। और ये हमारे इंडिया में जो भी म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो आपके म्यूचुअल फंड एडवाइजर्स हैं या डिफरेंट फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं, ये सभी लोग इन्वेस्टमेंट म्यूचुअल फंड के थ्रू करवाना चाह रहे हैं। इसका कारण ये नहीं कि आ, मतलब उनका कोई विशेष कोई फ़ायदा है, इससे क्लाइंट का फ़ायदा बनता है, इन्वेस्टर का फ़ायदा बनता है, इन्वेस्टर को ज़्यादा पैसे बनते हैं, इसीलिए डाइवर्सिफिकेशन भी ज़रूरी है। ऐसा भी ना हो जाए कि म्यूचुअल फंड में पैसा तो हमने लगा दिया लेकिन पैसा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दिया और सारा पैसा म्यूचुअल फंड में लगा दिए और मार्केट में रिलेटेड फंड्स में लगा दिए, क्योंकि जैसा कि संदीप जी ने बताया कि बैलेंस फंड भी होते हैं, हाइब्रिड फंड्स भी होते हैं और डेट फंड्स भी होते हैं और इक्विटी फंड्स भी होते हैं। तो जो लोग थोड़े से इनिशियल लेवल पर एंट्री लेना चाह रहे हैं उनको एक तो एसआईपी मोड में लेकर एंट्री करना चाहिए और दूसरा है कि उनको लार्ज कैप से इक्विटी में आना चाहिए तो लार्ज कैप में लें या फिर हाइब्रिड फंड से एसआईपी करें। और बिल्कुल सेफ रहना चाहते हैं तो हाइब्रिड फंड में भी दो कैटेगरी हैं, एक कंजर्वेटिव हाइब्रिड है, एक एग्रेसिव हाइब्रिड है। एग्रेसिव हाइब्रिड में थोड़ा सा इक्विटी का पोर्शन ज़्यादा होता है, कंजर्वेटिव में बहुत थोड़ा सा इक्विटी का पोर्शन होता है और डेट और यानी कि डेट फंड्स यानी बॉन्ड्स के फंड के ज़्यादा होते हैं, जिसमें कि आपके रिटर्न पर मार्केट अगर थोड़ा ग्रो करेगा तो हल्के से आप ग्रो भी करेंगे लेकिन गिरने पर आप गिरेंगे भी नहीं। तो ये धीरे धीरे एंट्री लेने से आपको मार्केट और म्यूचुअल फंड्स की समझ बढ़ती जाती है और आप अपना इन्वेस्टमेंट को उसी डाइवर्सिफिकेशन करते जाते हैं पोर्टफोलियो को। और विशेष बात यह है कि गोल्ड की बात जरूर करेंगे कि अपने पोर्टफोलियो में गोल्ड फंड में इन्वेस्टमेंट करें, सोवरिन गोल्ड फंड रख सकते हैं जिसमें कि आपको बिल्कुल ही इन, कोई भी इसमें टैक्सेशन नहीं है एट इयर्स के बाद, बिल्कुल टैक्स फ्री इन्वेस्टमेंट है। और गोल्ड एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि आपके इक्विटी पोर्टफोलियो को हेज करके चलता है, यानी हेजिंग का मतलब ये हो गया कि इक्विटी अगर गिरता है तो इसको संभाल के चलता है, यानी कि इसमें इन्वेस्टमेंट के रिटर्न्स बढ़ने लगते हैं, तो ओवरऑल पोर्टफोलियो आपकी एक बैलेंस्ड हो जाती है। तो गोल्ड का फाइव से फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट, इससे ज़्यादा की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि लॉन्ग रन में आप बहुत ज़्यादा रिटर्न जितना इक्विटी में मिलेगा उतना अदर एसेट क्लास में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
जी, तो एक कंक्लूडिंग कमेंट संदीप जी आपसे चाहूँगी मैं कि अगर आप इसको पूरा रैप अप एक करना चाहें दर्शकों के लिए और साथ ही इंक्लूड कर दें इसमें मे बी इनविट को इंक्लूड कर दें या लखपति दीदी वाली जो बात कही किस तरह से वुमेन को एम्पावर करने के लिए और उनको इन्वेस्टमेंट्स के लिए आगे बढ़ाने के लिए जो सरकार के कदम हैं वो करें, और रियल एस्टेट में इनविट वगैरह जो है या स्मॉल केस भी अगर हम कोई करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं।
जी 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 सोनिया जी, इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जैसे आपने आर ई I T की बात करी, रियल एस्टेट की बात करी, तो क्या है कि आज की डेट में रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करना स्मॉल इन्वेस्टर के लिए काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि आप देखें कि अगर प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको लाखों रुपए चाहिए।
जी जी।
तो उसके लिए जो हमारी सरकार है उसने एक आर ई I T निकाले हुए हैं, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। तो उसके अंदर हम कितना भी अमाउंट डाल सकते हैं। उसमें क्या होता है कि जो आर ई I T होती हैं वो प्रॉपर्टी में ही इन्वेस्ट करते हैं और प्रॉपर्टी से जो रेंटल इनकम आती है उस रेंटल इनकम को वो एज अ प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं अपने इन्वेस्टर्स को। तो उसके अंदर जो है आप जैसे कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उसी तरीके से आर ई I T में इन्वेस्ट किया जाता है और आपको रिटर्न मिलती है। उसमें आप कितना भी अमाउंट पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, जितना आप चाहें उतना इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात जैसे अभी प्रकाश जी ने बताया, एस I P mode में भी आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। अच्छा, दूसरा मैं ये कहूँगा कि जो इन्वेस्टर्स है हमें ना इन्वेस्टमेंट रेगुलर करनी चाहिए, ये बड़ा ज़रूरी है। अगर रैपिंग पॉइंट की आप बात करें तो इन्वेस्टमेंट में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग नॉर्मली एक माइंडसेट इस तरीके का होता है कि हमारे पास जितना भी पैसा हमने मंथली हमारे को सैलरी आई या हमारे को जहाँ से भी बिजनेस से इनकम आई, तो हम क्या करते हैं, जितने भी खर्चे होते हैं खर्चे कर लेते हैं, खर्चे करने के बाद जितना पैसा बचा हम उसे इन्वेस्ट कर देते हैं, अगर नहीं बचा तो चलो कोई बात नहीं, अगले महीने देख लेंगे।
हम्म।
तो हमारा ये माइंडसेट होता है। तो उसकी जगह हमें एस I P mode में जाना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए, जैसे किसी की सैलरी पाँच तारीख को हर महीने आती है, आप छः को अपनी एस I P लगा दें, जो भी आपने डिसाइड किया है कि मेरे को कितने की एस I P लगानी है वो लगा दें, ताकि इन्वेस्टमेंट आपका सिस्टमेटिकली हो, क्योंकि एस I P का मतलब ही है सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। आपका सिस्टमैटिक होगा तो रेगुलर इन्वेस्टमेंट होता रहेगा, आपको ये नहीं सोचना पड़ेगा कि मुझे पैसे इसके लिए निकालने हैं, आपको ये पता है कि मेरा ये पैसा तो ये है ही नहीं, मेरा तो एस I P में जाएगा, बाकी पैसा है मेरे पास जो मैं अपनी ज़रूरतों के लिए, अपनी जो भी इच्छाएं हैं उनको पूरा करने के लिए मैं यूज़ करूँगा, बाकी मेरा ये इन्वेस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें इसको देखना चाहिए, इन्वेस्टमेंट को हमें देखना चाहिए।
बाकी वीमेन एम्पावरमेंट के लिए भी काफ़ी गवर्नमेंट ने स्कीम्स निकाली हैं। मैं एक एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो एक सूर्य डेवलपमेंट प्रोग्राम गवर्नमेंट ने लॉन्च करा है, जिसमें कि ये सोलर पैनल के अंदर है, उसमें वीमेन के लिए उन्होंने स्पेशल कंसिडरेशन करा है और इस इस प्रोग्राम के तहत आपको ज़ीरो फीस में आपको ट्रेनिंग मिलती है, आप सोलर पैनल आप इंस्टॉल करने की आपको ट्रेनिंग मिलती है, आपको मेंटेन करने की ट्रेनिंग मिलती है। 90 डेज़ का सिर्फ प्रोग्राम है ये, इसमें सर्टिफिकेट आपको मिलता है और सर्टिफिकेट के बाद आपको वहाँ पे रहना खाना सब फ्री है 90 डेज, तीन महीने का। तो ये प्रोग्राम है, ये वीमेन के लिए, हमारे किसान भाइयों के लिए जो रूरल एरिया में रहते हैं उनके लिए और एस सी एस टी के लिए भी ये बहुत अच्छा प्रोग्राम इन्होंने निकाला है। तो इसको ज़रूर देखना चाहिए जो स्मॉल बिजनेस अपना करना चाहते हैं। तो।
काफ़ी इंटरेस्टिंग आइडिया है, मुझे लगता है एक प्रोग्राम भी हमें अपने <laughs> शो में करना चाहिए और ये जागरूक करना चाहिए लोगों को, खासकर महिलाओं को, कि वो इसका फ़ायदा उठाएं।
नहीं, ये आगे भी आ रहे हैं। जैसे आपने लखपति दीदी की बात करी तो उस गवर्नमेंट ने इस बार उसके एक करोड़ से ज़्यादा महिलाओं को इसका बेनिफिट मिला है और आगे भी मिल रहा है।
जी जी जी
ये वुमेन वुमेन एम्पावरमेंट है जिससे कि एक करोड़ से ज़्यादा महिलाओं को अभी ये फ़ायदा मिला है और आगे भी है।
जी
मतलब उसमें उनको स्किल डेवलप कराते हैं, स्किल डेवलपमेंट के बाद उनको आ, उनको इतना सक्षम कर देते हैं कि वो सालाना एक लाख रुपए कम से कम कमाने लायक हो जाए।
बिल्कुल, और फाइनेंशियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए महिलाओं के लिए, तभी वो सशक्त होंगी और तभी वो आगे भी बढ़ेंगी और सोच उनकी अग्रसर होगी।
तो नहीं होनी चाहिए। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का इस स्टूडियो में आने के लिए और दर्शकों को बताने के लिए। तो PAISA BOLTA HAI कि इस खास कड़ी में फ़िलहाल इतना ही। हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा इस पर आप हमें अपनी राय दीजिए। हमारा ईमेल आईडी है D D Urdu specials at Gmail dot com. इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।